Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि ईपीएफ पीएफ के अंदर जो KYC अपडेट करते हैं वो KYC कैसे अपडेट करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे गूगल और गूगल में लिखेंगे ईपीएफ। गूगल में ईपीएफ लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद सर्विस में जाके फॉर एम्प्लॉयज़ पे जाएंगे। इसके बाद मेंबर यूएएन ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे स्पष्ट यहाँ पे यूएन नंबर लिखेंगे और यूएन नंबर लिखने के बाद पासवर्ड लिखेंगे। यूएन नंबर और पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ कैप्चा कोड लिखेंगे और साइन इन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही साइन इन पे करेंगे क्लिक करेंगे सक्सेसफुली साइन इन हो गया। इसके बाद मैनेज में जाके KYC पे क्लिक करेंगे। KYC पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैंक, पैन और पासवर्ड तीन की यहाँ से KYC कर सकते हैं। तो फर्स्ट मैं यहाँ bank सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद bank account नंबर, तो यहाँ लिखेंगे bank के account number. Second option confirm bank account number का ऑप्शन है, तो अगेन अकाउंट नंबर कंफर्म कर देंगे यहाँ पे। इसके बाद bank आईएफएससी कोड यहाँ पे लिखेंगे, जो भी आईएफएससी कोड होंगे bank के वो आईएफएससी कोड यहाँ पे लिखेंगे और वेरीफाई आईएफएससी पे क्लिक करेंगे। यहाँ आईएफएससी वेरीफाइड बता रहा है, मैं ओके करता हूँ। इसके बाद I agree पे क्लिक करके सेव वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। सेव वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे ही सेव वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर दिया है उस आधार कार्ड में मोबाइल नंबर पे जाएगा ओटीपी और वो ओटीपी यहाँ पे फिल करके सबमिट करेंगे। तो यहाँ ओटीपी भेज दिया गया है, ओटीपी का वेट करते हैं और जैसे ही ओटीपी आता है यहाँ पे फिल करते हैं। ओटीपी रिसिप्ट हो गया, यहाँ पे लिखते हैं ओटीपी और सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर दे देंगे। सबमिट वाले टैब पे जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ गया KYC pending for approval, तो कंपनी से यहाँ KYC approval करवाना पड़ेगा। जैसे यहाँ KYC approval हो जाएगी तो verification under process दे रखा है, यहाँ पे अप्रूवल लिखा हुआ आ जाएगा। Thank you for watching.